हलो माइड इरे श्टूडेंट्स तो कैसे आप सभी लोग आई होपाइप सभी लोग बहुत अच्छे ह ओंगे बच्छों मैं शशाघ्स no आजपूत आप सभी का स्वागत करता हूँ अड़ा 24-7 इस्कूल पर तो मेरे बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोगों की तयारी कैसी चल रही है आई होप आप सभी लोगों की तयारी बहुत अच्छी चल रही होगी तो बच्चों हम लोग 3-dimensional जोमेट्री के इतनी सारे चीज़ें डिसक्चन कर चुक हैं इंट्रदक्शन अप द्धा 3-dimensional जोमेट्री उसके बाद मैंने आपको डिसीज डियास और एक्सरसाइज 11.1 आपको करा है equation of the line in the space आपको करा है, shortest distance, exercise बाकी सारे चीज़ें plane and equation of the plane in the normal form आपको करा चुक हैं तो आज मैं आपके सामने discussion करने जा रहा हूं co-planar vector के बारे में और उसके अलामा, co-planar vector के अलामा इसमें जो आपका plane in the form of intercept form होता है वह कैसे हम find out करता है, इसके अलामा co-planar planes कैसे होता है, एक plane और एक line के बीच में angle कैसे find out करता है, दो plane के बीच में परपेंटिकुलारिटी की condition क्या होती है, पारलल plane कैसे होता है, तो बच्चो इन सारी चीजों के बारे में one by one हम लोग discussion करने जाने वाले हैं तो बच्चों आप पूरे सेशन में बने रही है बहुत ही जबर्दस तरीके से एक दा मच्छे से पढ़ाई किजे और अपने माबाप का नाम रोशन किजे तो बच्चों वन बाई वन सारी चीजों का डिसक्रेशन करते हैं तो सबसे पहली चीज हमारे यह है कि इंटरसेट फॉर्म ऑफ दा इक्वेशन ऑफ दा प्लेन ठीक है आप लोग बच्पर में इंटरसेट फॉर्म आफ लाइन पढ़ रहे होंगे तो थोड़ा समय आपको रिकॉल कराता हूं मिटा कि इंटरसेट फॉर्म ऑफ दा लाइन क्या होता था कि अगर कोई लाइन है जिस आपके सामने यह कोई 3D plane मना रहा हूं तो आपके सामने डेक्वेशन ने ऑर यहां पर equal to zero जहां पर जो आपका D है वो 0 नहीं होना चाहिए और वो 0 क्यों नहीं होना चाहिए अभी आपको समझ में आ जाएगा ठीक है तो माल लेते हैं बेटा प्लेन की equation जो है वो आपकी है AX plus BY plus CZ plus D is equal plus D is equal to zero ठीक है plus D is equal to zero plus D is equal to zero ठीक है तो आप D को उधर लेकर जाएए जैसे आप इस्टेट लाइन में करता है ना तो similarly बेटा आप इसी तरीके से आप प्लेन में भी किजिए बेटा तो यहां पर आ जाएगा यहां-बार आपके पास आ जाएंगा x upon minus D upon A plus Y upon minus D upon B plus ब्राइब upon minus d upon c is equals to one ठीक है आप जैसे स्टेट लाइन में करता है ना x by a plus y by b is equals to one similarly आप plane में भी है ऐसे लिख लिजे तो यहां पर बीटा जो आपका x-axis intercept है आपका जो x-axis intercept है वो क्या हो जाएगा minus d by a y-axis intercept कितना हो जाएगा बीटा minus d by b और z axis intercept कितना हो जाएगा minus d by c तो आप अगर इसका coordinate लिखना चाहें for example let's say this one is the a तो अगर आप a का coordinate लिखना चाहेंगे तो a क्या है बीटा x-axis intercept तो आप इसे लिख सकते है minus d upon a comma 0 comma 0 ठीक है similarly अगर आप इसका coordinate लिखना चाहें जिरो comma minus d upon सी ठीक है समझ में आगे समझ में आगे आई होप आपको समझ में आ अगया होगा तो यहां से आप देख सकते हैं कि आपका जो x-axis quad intercept हो जाएगा वह कितना हो जाएगा minus d by a y-axis intercept बच्चों कितना हो जाएगा minus d by b z axis कितना हो जाएगा माइनस डी बाई सी ठीक है तो यहां से आप सभी बच्चों को एक चीज नोटिस करनी है कि आपको इसे यादोत करने की जरूवत नहीं है आप सिंपल सा यही फंडा आप याद रखें तिया आप इंटर सेट निकालते कैसे हैं कोई भी प्लेन की एक्वेशन यही आपका क्या हो जाएगा एक्स य एक्स जड़ एक्स इंटर सेट आई होप आपको यह चीज समझ आ गी होगे ठीक है समझ भी आगे तो चलिए इसके सामने देख लिए एक एक्जामपल ले लेता है फाइंड दाइक्वेशन अब दा प्लेन विद इंटर से टू थ्री- और से सब्करोंगे है यह पर आपके सामने क्या करें कि आपके सामने कोई प्लेन है है जिसका एक्स एक्सस माई है एक्सस एक्स इंटर Unterset official कितना है एक स्टक एक्टा प्!".-च अब बच्चों कितना हो जाएंगे 004 यह चीज आ जाएगा आपका यह चीज आ जाएगा आपका एकदम क्लियर तो बटा अगर आप इस प्लेन की एक्वेशन लिखना चाहें तो जल्दी से आप एक बार दुबारा यहां से फिर से देख लिजे आप इस प्लेन की क्वेशन मैं समझा रहा है X-axis intercept minus D by B क्या है why is intercept y-axis intercept ठिक और माइनजबी अपॉन सी कितना है बीटा से डेक्सिस इंटरसेप्ट जेड़ेक्स इंटरसेप्ट इन्टरसेप्ट बात समझा रही है तो अगर यह सारे ही नहीं कि सारे इंटरसेट्ट है थो आप एक्स अपान यहां पर आप आ राम से लिख सकते हैं धेखे एकस अपॉन x-axis intercept x-axis intercept है न ऐसे करके आप समझ सकते हुआ एकस अपन- económica इंटरजेप्ट ब्लस ब्लस वाईपान य-axis intercept वाई एकसें इंटरसेप्ट है y-axis intercept plus z upon z-axis intercept z-axis intercept z-axis intercept is equals to one यही आपका होता है समझ लिजे कि किसी भी plane का intercept के format में equation जो होती है वो यही होती है तो आप यहां पर आजो यहां पर आपका x-axis intercept बच्चो कितना है 2 है तो x-axis intercept कितना है आपका 2 है x-axis intercept यहां पर कितना है बटा है y-axis intercept आपका कितना है y-axis intercept आपका 3-0 x-axis intercept बैटक इतना Z-axis intercept आपका 4 तो आराम से आप equation of the plane के अलिक से थे हैं x upon 2 x upon x ka intercept y upon y ka intercept 3 plus z upon z ka intercept four equals to one यही आपकी क्या आगए equation of the plane आगी जैसे आप straight line में करते थे ना similarly आप यहां पर भी ऐसे कर लेज़े ठीक है समझ आगया बहुत सही अब इसके बाद आजाते है बैटा plane passing through the intersection of the two given plane जहां पर भी आपके पास आए कि intersection of the two given plane आप ऐसी जिगह पर हमेशा याद रखना बच्चो किस की बात होगी family of the plane की बात होगी किस की बात होगी यहां पर आपके सामने family of the plane की बात होगी किसकी बात होगी बच्चा, family of the plane की बाते होगे, ठीक है बच्चो, ठीक है, अगर कहीं पर भी आपके सामने, plane passing through the intersection of two given plane, तो यहाँ पर किसकी बाते होगी, family of the plane की बाते होगे, तो जल्दी से यहाँ पर आप देख लो, कहने का मतलब यह होगा, कि जैसे मालो आपके पास यहा आ वाला होगा, plane तो कहीं इस टाइप का intersection बाला plane होगा, माल लित्रें यह वाला जो plane है, इन दोनों plane के добीक्त है, intersection वाला plane है, समझ में एह एक निये, जैसे आप की copy होती है तो आपकी copy ऐसे और Pis लो, समझ लो एक plane ये होगा, दूसरा plane हो गया, जो इनके intersection उनकी इसी मालो जो ज़िसने पीटो पीज़ी न्याज केक्वेशन है ऑर याप नार्मल और के फॉर्माइट में अलग शुच्राब डिटी टू ठीक है तो बच्चों यहां से यहां से आप कैसे लिख सकते हैं तो जो इसका जो आपका फैallee अब्डप्लेन होगा जो इसका आप का फैमिली अन्डप्लेई होगा आफ एमिली फैलेन और को कैसे लिखें तो तो इनका family of the plane बच्चों कैसे लिखेंगे आरवन डॉट एनवन माइनस डीवन प्लस ठीक है यहां पर लैमडा ले लेते हैं क्योंकि अगर आपका एक प्लेन पीवन है दूसरा प्लेन पीटू है इसका family of the प्लेन हम कैसे लिखते हैं पीवन प्लस लैमडा पीटू इज इकल स्टू जेरो फीवन प्लस लैमडा पीटू इजग्वल इस टू जीरो ठीक है तो यह होता है आपका family of the plane तो यह होगे आपका पीवन प्लस लैमडा टाइम स्पीटू कितना बच्चों आर टू डॉट एंड एंडू-दीट्री इणटो फीटो यह होगे आपका प्लेन पीटू यह क्या होगे ताप में वियह साथ में अलेलो और और बाकी सारी यही होती है बच्चों आपकी family of the plane की equation यही होती है उस plane की equation जो दो plane के intersection से पास होगा उसकी उस plane की equation क्या होती ही बच्चों r1.n1 plus lambda n2 is equal to d1 plus lambda d2 यह होता है ठीक है बात समझ में आगई बात समझ में आगई जल्दी से मुझे बता दो तो इस चीज को सारे बच्चे अपनी copy में बच्चों note down कर लो यही चीज यहां पर देखो आपके सामने लिख रखी है यहां पर तो सारे बच्चे आराम से अपनी copy में इस चीज को note down कर लेना ठीक है आराम से आई होप आप सभी बच्चों को आपके पास family of the plane की एक्वेशन आ जाती है समझाए गया बटा बता तो कोई दिक्कत अभी तक आई होप नहीं होगी तो इसी इसी चीज को बच्चों कर Cartition कार्टीशन में लिखेंन कैसे लिख सकते हैं इसी चीज को अगर बच्चों करटीशन फर्मेट में लिखेंड दें को सिंपल सा तरीक है अगर आप Cart schon फर्मैट में लिखेंगे जैस्फेहाँ निखिएँ कि यःँ पर आपके पास एक प्लैन है और यहां पर की क्रेशन है आपकी A1 X plus B1 Y plus C1 Z plus D1 is equals to zero और इस वाले प्लेन की कार्टिशन फर्माट में अगर आपको एक्वेशन गिवन हो A2 X plus B2 Y plus C2 Z plus D2 is equals to zero ठीक है अगर आपको यह वाला प्लेन गिवन हो इस तरीके से कार्टिशन के फर्माट में यह वाला भी कार्टिशन के फर्माट में गिवन हो तो आप इसका फैमिली ऑफ दा प्लेन की एक्वेशन आप कैसे लिखोगे हमेशा हमेशा याद रखना फैमिली ऑफ प्लेन की क्या होगी P1 plus lambda P2 is equals to zero हमेशा family of the line family of the plane family प्लेन की जिज़े आपके पास देखो यह वाली चीज आ जाईगी अपके पास बच्चो यह वाली equation आ जाएगी ठीक है यह वाली equation मैं आपको करके दिखा देता हूं प्लस लैंडा ले लिया क्योंकि इनोंने जो oni की एक्वेशन भी स्कॉइल टू के फ़र्माट में ले रख़ ए है हना इस इसको फ्रॉरमाट में ले रख यह तो मैं एक्जेक्ट ली आपका इसी के फॉरमाट में ले यहां पर यहां पर इंहों ने इस यहां पर इहां पर इनोने जो इक्वेशन लिखिया वह इस टाइप के लिख है적 को राइगर स्टी उट ल्ट्रेसर ऐंगा तो अगर मत्चों आप 20og फीकल एकलो टृस ए बॉट्रेस्ट के फोर्माइट में तो हमेशा याद रखना है अगर आपके पास दो प्लेन की इक्वेशन इन फॉर्म आप कार्टीशन लिखी है तो आप कैसे फेमिली ऑफ दा प्लेन की एक्वेशन लिखोगे पहला प्लेन प्लस लैम्डा टाइम्स ऑफ दा दूसरा प्ले बस एक दम सिंपल सा फंडा आप यह है याद रखना यह वार्फ दो प्लेन की लिखेंगे तो इस तरीके से आजाएगी फिर जब उससे थोड़ा सा सम्पली पाइगे तो यह आ जाएगा मैंने आपको सिंपल तरीके से मैंने आपको simple तरीके से दो plane अगर partition के format में लिखे मैंने ये दोनों plane को partition के format में लिख दिये तो ये सारे चीज़ें आपको करने की जरूवत ही नहीं है अगर आपने direct partition के format में लिख दिया है तो बस simple सायाद रखना है कभी भी अगर आपको family of the plane अपलाई करना है तो simple सायाद रखना है कि P1 प्लस लामडा P2 is equals to 0 ठीक है सबसे पहला सवाल कर लेते हैं बच्चों, find the vector equation of the plane passing through the intersection of the plane this one and this one ठीक है, and the point तो हमेशा देखो, यहाँ पर आपके पास plane की equation क्या लिख ही है बच्चों R.I vector plus J vector plus K vector is equals to 6 दूसरा क्या लिखा है बच्चों R.2, 2I vector plus 3J vector plus 4K vector is equals to minus 5 यह चीज लिख रख है, ठीक है तो अगर, अगर मैं इसी चीज़ को बच्चों आपको P1 कह दू, P1 and this one is the P2, तो family of the plane बटा कितना हो जाएगा आपका P1 plus lambda P2 is equals to 0 हमेशा सबसे basic, सबसे original funda आप यह याद रखना है तो आप P1 यहाँ पर लिख लो, P1 आप कैसे लिखोगे सब कुछ एक साइड लाके तो R1, I vector plus J vector plus K vector minus 6 ठीक है, यह आपका हो गया P1 plus lambda times P2 कैसे लिखोगे, सब कुछ एक साइड लाके R2 dot 2I vector plus 3J plus 4K vector plus 5, is equal to 0 यह हो गया देखो आपका family of the planic equation, बस आप simple से काम क्या करोगे यहाँ से R1 वाला एक साथ में ले लो और बाकी सारे चीज़ें आप एक साथ में ले लो तो यहाँ से बेटा क्या हो जाएगा देखो यहाँ से, अच्छा यह आपका R1 है, sorry यह आपका दोनों ही R होगा, यहाँ पर R1, R2 तो होई नहीं सकता क्योंकि यह तो general points है, तो बच्चा यह जो है, यह R1, R2 नहीं होंगे, है ना यह दोनों ही R होंगे आपके, क्योंकि यह तो general point है, general coordinate है तो general coordinate तो हमेसा x, y, z होगा तो यहाँ से क्या करो, आप R वाला सारी चीज़े एक साथ में ले लो, R dot यहाँ से कितना हो जाएगा बच्चा, I cap plus J cap plus K cap ठीक है, plus यहाँ से क्या हो जाएगा, lambda times 2 I vector plus 3 J vector plus 4 K vector, ठीक है this one plus lambda times this one, यह हो गया आपका R वाला और इसके अलावा क्या बच्चा, यहाँ से minus 6 आजाएगा, यहाँ से minus 6 आजाएगा और यहाँ से क्या आजाएगा, 5 lambda equals to 0, बात समझ में आ रही है बात समझ में आ रही है अब क्या करना है आपको, यह कहां से point हो रहा है, आपका, कहां से pass हो रहा है यह वज़ा plane ये plane ये plane कहा से पास हो रहा है बच्चो, plane passes through the plane कहा से पास हो रहा है , plane passage ऐसकर मतलब इससे आप कैसे लेख सकते है !! बस आप क्या करोगे‬ आर्गी जहगा पर यहाँ से आपके पास देखो !! λ викmas लेके वरो आ जाएगी तो आप आर्गी जहगा पर बेटा क्या करोगे आई कैप प्लस जेकर प्लस के कप रखदो उसके बाद डर्ट प्रोड़क्ट निकाल ले न तो आपके पास यह वैलिव आ जाएगी ठीक है है समझ नारी बात तो यहां से क्या क्या में आंदर से और यह और सिंप्लिफाई कर लेते थोड़ी सी calculation जो है, हलका सा short हो जाएगा है न, तो यहाँ पर बच्चों, I cap का सब कुछ एक साथ में लिख लेते हैं J वाला सब कुछ एक साथ में लिख लेते हैं तो यहाँ पर आप देखो कैसे लिखोगे I cap, यहाँ पर क्या हो जाएगा 1 plus 2 lambda plus J cap, यहाँ से कितना आजाएगा 1 plus 3 lambda plus K cap, यहाँ से कितना आजाएगा 1 plus 4 lambda ठीक है, और यहाँ से आजाएगा minus 6 plus 5 lambda is equals to 0, बात समझा रही है तो बस अब इसके साथ में आप dot product ले लो तो आपका काम हो जाएगा, यहाँ पर देखो 1 plus 4 lambda minus 6 plus 5 lambda is equals to 0 तो यहाँ से हमारे पास lambda की value आजाएगे न, lambda की value क्या जाएगी 2, 3, 5, 4, 9, 5, 14 14 lambda 14 lambda, और यहाँ से बिटा कितना आजाएगा, 1, 1, 2 1, 3, और 1, 1, 2, 1, 3 और 6 में से 3 सब्टराइट करोगे तो कितना आजाएगा, minus 3 is equals to 0 तो lambda equal to कितना आगे बच्छो 3 by 14 calculation जरूर cross check कर ले न, lambda की value कितना आगे 3 by 14, तो बस आप simple से काम क्या करोगे बिटा, बस इसी वाली equation में lambda की आप value डाल दो हैना, आपके सामने देखो family of the plane की equation यह वाली हैना, बस आप simple से काम क्या करो, इसी equation में आप क्या करोगे बिटा, lambda is equals to lambda is equal to 3 by 14 value डाल दो, हैना, lambda is equal to 3 by 14 value डाल दो तो यहां पर आपका 3 by 14 हो जाएगा, यहां पर भी 3 by 14 हो जाएगा, तो थोड़ा सा एकाधा लाइन और लिखके simplified कर लेना, तो वही आपका final answer आ जाएगा, ठीक है, समझ आ गया बच्चों, समझ आ गया जल्दी से मचे बता दो, everything is clear, I hope समझ में आ गया होगा, चलें आगे coplanarity of the two lines, दो लाइने बच्चों coplanar कब होती हैं, देखो यहां पर जैसे माल लो कि आपके पास एक plane है, आपके पास एक plane है, ठीक है, अब इसी पर दो line है, इसी पर हम कह रहे हैं कि भया, दो line है, आपके पास एक कोई plane है, इसी पर आपके सामने दो line है, जिस पर पहले line की equation आपके सामने देखो लिख रखी है, r vector is equals to a1 vector plus lambda times of the b1 vector, और दूसरे line की equation है, बच्चो, r vector is equals to a2 vector plus lambda times of the b2 vector, ठीक है, ये आपके सामने देखो, दो, आपके सामने दो line है, जो की एक plane में है, तो इनकी condition क्या होगी, इनकी condition क्या होगी, बच्चा, आप आराम से समझ सकते हो, अगर ये वाली line a1 plus lambda b1 है, तो ये coordinate कितना हो जाएगा, a1 हो जाएगा, ये वाली line का a2 कहां पर होगा, यहां पर कहीं पर होगा, ठीक है, अब आप a1 और a2 को join कर दो, अब आप a1 और a2 को join कर दो, तो कौन सा vector बन जाएगा यहां से, a2 minus a1 vector या a1 minus a2 vector हो हो जाएगा, ठीक है, और इसके अलमा, इस vector का, इसका direction vector क्या है, पहले वाली line का b1 vector, दूसरी वाली line का direction vector कितना है, बीटू vector, ठीक है, तो इन दोनों vector के perpendicular वाला vector क्या होगा, एक ऐसा vector जो b1 के भी perpendicular हो और b2 के भी perpendicular हो, तो क्या होगा, b1 cross b2 vector होगा के ने, b1 cross b2 vector होगा के ने, और वेसी बात होगा, b1 cross b2 vector कहां पर होगा, इस plane के perpendicular वाला vector होगा, इस plane के perpendicular वाला vector ही तो होगा ना, b1 cross b2 vector, क्यों? क्योंकि b1 vector की direction तो इस plane में है, b2 की भी इस plane में है, तो b1 cross b2 कहां पर होगा, इसके perpendicular वाला, और a1 цен क्या होंगे जी रोजर Rolling ओर समझाया क्यों कियों ऑन dancer कहां पर कहाँ इस फ्लेज अनों में होगा वीवन क्रॉस बिटीवेटर कहां पर होगा इस प्लेन के पर अन्य घ्लिति ने मैं समझ मैं तो आइव मायन से टू विक्टर डॉट primitive अगर यह चीज आ जा रहा है तो आप क्या कहोगे बटा कि दो की दोनों लाइने जो है आपकी एक प्लेन में है अधर्वाइस दोनों लाइने एक प्लेन में नहीं है बात समझ में आ रहा है बात समझ में आ रहा है तो आपकी जो को प्लेनारेटी की कंडिशन इन दा फॉर्म वेक्टर है बच्चो वो क्या है एवन माइनस एटू दोनों दोनों लाइन्स के एवन और एटू को सब्ट्राइट कर दीजे और उनके डिरेक्शन वेक्टर का क्रॉस प्रोड़ेट्ट लेके आप देखो कि जीरो आ रहे के नहीं अगर जीरो आ जा रहा है तो आप क्या अच्छा ये तो होगे आपका वेक्टर के फॉर्मैट में ये किसके फॉर्मैट में होगे वेक्टर के फॉर्मै अब इसी चीज को अगर कार्टीशन के फॉर्मैट में आप लिखना चाहो तो कैसे लिख सकते हो इसी चीज को अगर कार्टीशन के फॉर्मैट में लिखना च is equal to Z minus Z1 upon C1 यह पहली लाइन की एक्वेशन है दूसरी लाइन की एक्वेशन है बच्चों X minus X2 upon A2 is equal to Y minus Y2 upon B2 is equals to Z minus Z2 upon C2 दूसरी लाइन की एक्वेशन यह तो यह दो की दोनों लाइने पारलल कभ होंगी जब इनका X2 minus X1 मतलब पहले वाली लाइन का जो most obvious point है दूसरे वाली लाइन का most obvious जो point है उनको दोनों को सब्टाइड कर दो एक्स्टू minus X1 Y2 minus Y1 Z2 minus Z1 पहले वाले रो में दूसरे में दोनों के DR पहले वाली लाइन के DR क्या है A1, B1, C1 दूसरे वाली लाइन के DR क्या है बच्चों A2, B2, C2 is equal to 0 तो यह formula सबसे easiest है यह formula सबसे easiest है to find out the two lines are the co-planar or not बात समझ में आ रहा है तो जब भी अगर आपको किसी भी दो वेक्टर का co-planar निकालना हो या आपको दो लाइन पता करनी हो कि co-planar है की नि सिंपल्स आप क्या काम करेंगे दोनों लाइनों के most obvious point को सब्टाइट करके पहले रो में दूसरे में पहले वाली लाइन के DR तीसरे रो में दूसरे वाली लाइन के DR से लिखके एकोल टू देखो जीरो आ रहा है कि नहीं अगर जीरो आ गया तो बहुत लाइन सार्दा को प्लेनर अदर्वाइश नौट तो जल्दी से बच्चों आजो क्या कह रहा है शो डाइट दीज लाइन सेंड इस वन आरदा को ठीक है यहां से आपका यह हो गया आपका समझ लिजे कि एक्स वन वाई वन जेड वन और यहां से हमारे पास एक्स टू आई टू जटू कितना आ जाएगा एक्स टू वाई टू जटू यह कितना आ जाएगा माइनस वन यहां से आ जाएगा टू यहां से आ जाएगा फाइ डू बीटू सी टू यह कितना जाएगा माइनस वन टू फाइव ठिक है तो यह अगर हमें बताना आ है कि दीश टू लाइन सर्दको प्लिनर और नॉट तो क्या फर्मूला उता भी है एक स्टू मैश एक स्टू मैश स्टू और यह सकते हो अब इसे चेक करो कि यह क्या 0 आ रहा है तो सारी की सारी वैलूच को डाल दो आप यहाँ पर सारी की सारी वैलूच को आप यहाँ पर डाल दो और उसके बाद चेक करो कि क्या यह 0 आ रहा है या नहीं तो यहां पर डाल दो सारी की सारी value x2-x1 मतलब minus 1 minus 3 तो कितना हो जाएगा plus 2 2 minus 1 तो हो जाएगा आपका 1 5 minus 5 तो हो जाएगा 0 minus 3 1 5 और यहां से कितना आजाएगा minus 1 2 5 अब जल्दी से calculate करके मुझे बता दो कि आखिरकार यह 0 आ रहा है के ने जल्दी से मुझे calculate करके बता दो कि आखिरकार यह 0 आ रहा है के ने आई होप यह 0 आएगा बटा यह determinant को आप open करो सभी बच्चे तो यहां से आजाएगा 2 यहां से कितना आजाएगा 5 minus 10 minus 1 यहां से कितना आजाएगा बटा 5 3 जा माइनस 15 minus 15 plus 5 है ना यहीन है रहा देखो माइनस 15 plus 5 और यहांसे 2 minus 5 तो ही तो ही जताएगा आप का minus 10 और यहांसे कितना आजाएगा आप का plus 10 एजिकोल इस टुजीरो तो आप देख सकते हैं कि ये इजएकुल टुजीरो वा dato जाएगा मैंस कि बोत लाइन्स कि दो प्लेन के बीच का एंगल हमेशा उनके उनके जो है नॉर्मल के बीच का एंगल होता है जैसे मालो की आपके सामने एक प्लेन यह रहा और एक प्लेन आपके सामने यह रहा इन दोनों प्लेन के बीच का जो एंगल होगा यही एंगल बच्चो किसके बीच के होगा इनके के बीच का एंगल ठीक है ? ये مनलो ये म меньow is का वाला नॉर्मल है एंट है ये वालवक्टर मान लॉं एंट्र वेक्टर है ? दोनों के बीच चा जो यंगल होगा यही किसके बीच तो début होगा बात समझ मैं आ रही है cansl है ? वहकर मालो सबसे पहला वाला बीच का एंगल क्या होगा बच्चों इनके नॉर्मल के बीच का एंगल होगा तो आप यहां यही चीज बच्चों यहां पर आपके लिखिए कॉस्ट इकल्स टू एनवन विक्टर डॉट एनटू विक्टर मौड का अपॉन एनवन विक्टर डॉट एनटू विक्टर बात समझ आ रही है अच्छा कार्टीशन फर्मेट में अगर यही चीज आप लिखोगे तो आपके पास क्या जाएगा बिटा यह चीज आ जाएगी क आपका क्या होता है ऑराम से आप जानते हो कि बच्छों क्या होता है एवन आई के प्लस बीवन की फ़िटो प्लस उसक्वाय और मौड ऑफे स्क्वार प्लस इवन स्क्वार और मॉड ऑफन्टू क्या जाएगा बच्छों a2 square plus b2 square plus c2 square तो यह हो जाएगा आपका यह हो जाएगा बिटा आपके दो प्लेन के बीच का अंगल in the form of Cartesian in the form of Cartesian बात समझ में है यहां पर आप आराम से समझ सकते हैं कि आपका जो n1 vector है वो क्या है बच्चो a1x plus b1y plus c1z और आपका जो n2 vector है यह क्या है बच्चो a2x plus b2y plus c2z यह है ठीक है यह है तो जब आप इनका dot product लेंगे तो क्या आजाएगा a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 आजाएगा और इसका mod n1 क्या जाएगा root of a1 square plus b1 square plus c1 square mod of a2 square root of a2 square plus b2 square plus c2 square यह चीज़ आजाएगा ठीक तो आई हो बच्चो यह चीज़ आपको समझ में आगी होगी ठीक everything clear तो चलो अगला आजो अब यहां पर यहां पर अब आप आराम से देखो कि हमारे पास दो plane के बीच का angle बच्चो कितना आया है दो plane के बीच का angle कितना आया a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 upon root of a1 square plus b1 square plus c1 square और under root of a2 square plus b2 square plus c2 square यही चीज़ आया है नब एक चीज़ बताओ मझे अगर दो plane के बीच का angle 90 degree हो जाए अगर आपके दो plane का बीच का angle 90 degree हो जाए that means कि theta आपका 90 degree हो जाए तो यहां से बच्चो आपका cost theta कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा और cost theta आपका 0 हो जाएगा तो आपका यहां से क्या जाएगा a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 is equals to 0 यह चीज़ हो जाएगा यह सी को हम क्या कहते है condition of perpendicularity इसे हम क्या कहते है बच्चो condition of condition of perpendicularity note down कर ले ना condition of perpendicularity बात समझ में आ रहा है और अगर यही बच्चो यही अगर आपका theta जो है यह 0 degree हो जाएगा तो यहां से आपका क्या हो जाएगा cost theta जो है बच्चो 1 आ जाएगा और अगर cost theta आपका 1 हो जाएगा तो आप जैसे ही आप इसे simplify करेंगे तो आपके पास क्या निकल के आएगा कि आपका जो दोनों DR का रेशियो है A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 ये तीनों क्या होंगे बड़ाबर होंगे ठीक है तो यही यहाँ पर देखो लिख रखा है इप प्लेंस आरेट राइट एंगल दें थीटा is equal to 90 degree cos theta 0 हो जाएगा तो यहां से आपके जो condition आजाएगी वह यह आजाएगी A1 A2 plus B1 B2 plus C1 C2 is equal to 0 अगर दो लाइन बच्चों पारलेल है तो यहां पर हमारे सामने condition क्या जाएगी इनके जो DR का रेशियो है वो क्या हो जाएगा से इकवल हो जाएगा that means कि A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 is everything is clear ठीक है सब कुछ सही है बच्चों तो जल्दी से आजाओ इस वाले सवाल पर find the angle between the two planes आपके सामने देखी यहां पर angle है दो plane given है बच्चों क्या कह रहा है एंड यूजिंग वेक्टर में था तो यहां से क्या कह रहा है बटा देखो पहला plane क्या है 2x plus y minus 2z is equal to 5 ठीक है दूसरा plane बच्चों क्या है 3x minus 6y minus 2z यह दो प्लेन है न तो यह पहले वाले plane का जो एन वन वेक्टर है एन वन वेक्टर नॉर्मल का वेक्टर वो कैसे लिखते हो आप इनके जो छक्डू अच्छी द्गा और यहां से क्या आ जाय काई कर प्लस ज्यक यहां से क्या चाप अलगकर इस न यह न की भीच कह वह 활šet to n1.n2 upon mod of n1.mod of dot n multiply ठीक है बात बराबर है तो n1.n2 बच्चों कितना हो जाएगा यहां से 2 into 3 plus 1 into minus 6 और यहां से plus minus 2 into minus 2 upon under root of पहले वाले वेक्टर का mod तो ही हो जाएगा 4 plus 1 plus 4 और दूसरे वाले वेक्टर का mod कितना हो जाएगा 339 plus 36 plus 4 ठीक है तो यहां से मारे पास देखो विटा सेंपलिफाई करो तो ऊपर क्या हो जाएगा देखो 3 to 6 तो यहां पर 6 a 6 cancel हो जाएगा यहां पर कितना जाएगा टू टू जा माय प्लस 4 आ जाएगा अपन अंडर रूट आफ नाइन और यहां पर कितना आजाएगा यहां पर कितना जाएगा विटा रूट आफ शुटिना इन तो यहां से मारे पास अल्टिमेट लिज आ गया तो बेच का इनके बीच का आपको क्या बताना है बच्चों आप अराम से पहले वाला मिथड लगा सकते हैं दूसरा वाला मिथड भी लगा सकते हैं इसका जो डी आर से इस बार मैं आपको डी आर्स के फार्माट में बता रहा हूं इस बार मैं आपको कार्टिशन के फार्माट से बता रहा हूं इसी सवाल को तो कैसे कर सकते हूं देखो एवन बीवन सीवन बच्चों कितना है इसका 3-6 और 2 यहां से आपका आपका यहां से आपका जो कॉस्ट इटा कितना होता है आपका एवन बीटो प्लस इवन बीटो प्लस इवन जी तो कितना आ जाएगा थ्री तूजा 6-6 इंटो 2-12-4 अपन अंडर रूट ऑफ एवन इस्कॉर प्लस बीटो प्लस इवन इसकॉर प्लस इवन इसकॉर प्लस इवन इसकॉर इवन जाएगा 9 प्लस 36 प्लस 4 और यह कितना आ जाएगा two square प्लस two square प्लस two square तो क्या हो जाएगा four 4-4 4-1 फॉर ठेक तो यहांसे मारे पास ultimately कितना ज़ाए गटह फॉर 25 Z इस इतना ज़ाह गई तू आईगा नंए टूरू धत्य था है गहान थर्च फोर फोर एट ठीक तूरोट 3 एगा तो यहां समारे पास यह कितना जागा वाट 2-5 जा इस वन यहां समारे पास कॉस्टी टा कितना गया माइनस 5 अपन से 1 रूट 3-5 अपन 7 रूट 3 यहां जा तोनो प्लें के वीच का एंगल कोई दिक्कत है you can write in the comment section distance of a point from a given plane बेटा ये भी बड़ा important formula है distance of a point from a given plane तो बस आप simple सा ये वाला formula आप याद रखें ये वाला formula ठीक है जैसे मान लो कि आपके पास यहां पर एक plane है और आपके पास यहां पर कोई point मौझूद है जो की point है आपका X 1 Y 1 Z1 ठीक है और इस plane की equation है ऑद्चों आपकी A X प्लस प्लस बी वाई यह आपके इस어ाम प्ली पैसे साध्र में लिखते हो ना सेम उसी तरीके से कैसे के प्लेंड की equation आपको इस plane इसका perpendicular distance बताना इस plane मे लिखते हो दो आप कैसे बताते हैं जैसे स्चर्ट लाइन में equation को ax plus by plus c z minus d equals to 0 ठीक अब इसके बीच का distance बताने के लिए आप क्या करोगे बटा एक्स की जगा पर x1 y की जगा पर y1 z की जगा पर z1 minus mod d upon in k coefficient का स्कूरर तो यह formula आप direct याद रखना है ना mod of mod बाहर लगाना क्योंकि distance तो कभी negative हो नहीं सकती तो a x1 x की जगा पर देखो x1 plus by 1 plus c z1 minus का d upon root of जो भी आपका x का coefficient होगा इसका square जो भी y का होगा प्लस उसका square जो भी z का होगा प्लस उसका square ठीक है यह हो जाएगा आपका distance formula in the Cartesian format और vector के format में लिखने उखने की कोई जरूवत नहीं है आराम से आप simple सा यही formula आप यूज करना बैटा यही formula j तक यूज करते हैं तो यही formula आप यूज करना ठीक है तो जल्दी से आजो find the distance of a point this one from the plane this one ठीक है आप देखो क्या कह रहा है आपके सामने एक plane लिख रखा है यह plane जो है आपका यह plane जो है देखो आप वेक्टर के format में लिखा है तो हम इसे Cartesian format में कर लेता है तो आर्वेक्टर क्या होता है एक साई कैप प्लस वाई जे कैप प्लस जेड के कैप यही तो होता है और यहां पर 6i कैप माइनस 3j कैप प्लस 2k कैप is equal to 4 दोनों का डॉट प्रोटर ले लेंगे क्या आ जाएगा 6x minus 3y plus 2z is equal to 4 यही आगया आपका equation of the plane अब condition क्या है यह रहा आपके सामने एक plane यह न और यहां से आपको distance बतानी है बटा कहां से 25-3 से इसकी explain की distance बतानी है तो कैसे बताओगे बताओ तो d is equal to mod बाहर लगाओ 6 into x वाला point लिखो 2-3 into y वाला point लिखो 5 plus 2 into z वाला coordinate लिखो minus 3 और 4 इधर लेकर आ जाओगे तो या जाएगा minus 4 upon under root of x का coefficient कितना है six six square कितना हो जाएगा 36 plus y का coefficient कितना है 3 3 square कितना हो जाएगा 9 plus 2 square कितना हो जाएगा 4 ठीक है तो यहां से बच्चों हमारे पास distance कितना आ गया mode of 12-15 कितना हो जाएगा देखो 12-15 minus 6-4 upon नीचे आ जाएगा 7 यह जाएगा root 49 तो आ जाएगा आपका 7 ठीक है बात समझ में आ रही है सब कुछ सही है बहुत सही तो बीटा ऊपर से कितना जाएगा देखो 21-25 और यहां से कितना जाएगा आपका 13-13 आ जाएगा 21-4 तो 25-25 में से आप 12 घटा दोगे तो कितना जाएगा root of sorry माइनस मौड 13 अपान 7 तो मौड तो हमेशा positive हो जाएगा तो यह इसका अंसर आ जाएगा आपका 13 अपान 7 ठीक है असा बहुत आसान है ना सबसे सबसे पहला का हमने क्या किया प्लेन को कार्टेशन फरमेंट में कर लिए आप बच्पन से ही सीख रख्के हो यह चीज तो है और उसके बाद d equal to क्या हो जाएगा अराम से formula apply करके आपका distance आ जाएगा ठीक है तो जल्दी से आजाओ angle विडवीन लाइन अंड़ प्लेन यह भी बच्चों बहुत ही बहुत ही आसान सा concept है मानलो आपके पास यह एक plane है मानलो यह आपके पास एक plane है इस plane की equation लिए लेता ह X-1 upon A is equal to Y-1 upon B is equal to Z-1 upon C ठीक है अब आपको बताना क्या है बिटा आपको बताना यह है कि इस plane और line के बीच का angle बताना है तो आप कैसे बता होगे थोड़ा सा सोच के देखो यह रहाब का plane आपको यह वाला angle बताना है ठीक है लेकिन जो यह plane हमारे पास यह line है तो इस line के DR हमारे पास बच्चों कितने is the is require किा क्या हो जाएगा इसका ABC हो जाएगा रीस जिस जो प्लेन के normal दूसरा वेक्टर यह है, जिसका वेक्टर ABC है, है ना, तो आप इसके बीच का अंगल आप आराम से निकाल सकते हैं, जैसे माल लो इसके बीच के अंगल को मैं अगर 5 कह देता हूं, इसके बीच के अंगल को अगर मैं, चलो इसको मैं थीटा इसको मैं 5 कह देता हूं, जो भी आ एंगल यह वाला एंगल मैंने फाइ बोल एठीक है कि अब अगर बिछों यह अगल थीटा है यह नॉर्मनल वेटारे तो आइस बात है मई है कि पाइव किया हो जाएगा 90 Max प्रक्रक्राइब स्थाइब्हें किसी भी लाइन के जो डायक्षिन होता उसे भी एकटर से लिखता है और यवाला क्या हो जाए का नवेक्टर हो जाएगा, क्योंकि यह क्लेन के सर्मक्राइब है कि नहीं तो यहां से जो आप कॉस थीटा लिखते हो वो कॉस थीटा आप क्या लिखोगे बताओ कॉस थीटा किस किस वेक्टर के बीच में एक एन वेक्टर है और एक बी वेक्टर है तो आप आराम से जानते हो कि कॉस थीटा कैसे लिखोगे n vector dot b vector upon mod of n, mod of b, यही लिखोगे, ठीक है, अच्छा, मज़े की बात यह है, कि आपको निकालना कौन सा है, 5 vector, 5 angle निकालना है, क्यों, क्योंकि प्लेन और लाइन के बीच गीच के आंगल क्या है, 5, तो 5 equal to क्या है, cos, sorry, 5 equal to क्या है, 90 minus theta, तो अगर आप theta की जगापर, है ना, theta क जेगा पर आप क्या पूट कर दो फीटा की जेगा पर अगर आप 90-5 पूट करोगे 90 प्लस हना यहसे थीटा की वैलो किया आ जाएगे देखो थीटा की वैलो किया जाएगे 90-5 तो यहां से अगर आप vector.B vector upon mod of n mod of b. यह हो जाता है आपका यह हो जाता है आपका δो plane के बीच का angle समझ मैं है समझ मैं है स्स्री दो plane के बीच का angle नहीं एक plane और एक line के बीच काえ अंगल ठीक है तो simple सा वियात रखना कि जैसे आपके दो line के बीच का जो angle होता है वो क्या होता है cos theta, दो plane के बीच के अंगल क्या होता है, cos theta, अगर एक line और एक plane के बीच की बात होगी, तो वहाँ पर हमेशा हम क्या लिखेंगे, बच्चो, sin theta की बात करेंगे, वहाँ पर हमेशा हम क्या बात करेंगे, sin theta की, ठीक है, समझ मैं है, तो यही वाला formula कर हम partition format में लिखेंगे, तो ह हमारे पास यहां से देखो क्या आजाएगा एक लाइन और एक प्लेड के बीच का एंगल SIN THETA is equal to a a plus b b plus c c upon root of a square plus b square plus c square and root of a square plus b square plus c square ये चीज़ आ जाएगा आपका ये चीज़ आ जाएगा आपका ये formula समझ मैं angle with a line under the plane यहां पर आप आराम से समझ सकते हैं, एक लाइन, इस वाली लाइन और इस वाली वेक्टर के बीच का यह अंगल आप निकाल सकते हैं, तो plane से अंगल कितना हो जाएगा, 90 मैनस थीटा, तो cos 90 मैनस थीटा कितना होता है, sin थीटा होता है, बात समझागी, ठीक, तो चलो, अब इ असान से है, ठीक, यहां से आपका ABC कितना आजाएगा, ABC, ABC, इस plane के DR कितना जाएगा, बच्छो, 10, 2, minus 11, इस वाले लाइन के DR कितना आजाएगा, ABC, ABC कितना जाएगा, यहां से, 236, ठीक, तो इसके बीच का जो अंगल होगा, उसके बीच का एंगल क्या होगा, sin theta, sin theta क्या हो plus c square, और root of small a square plus b square plus c square, तो सारी की सारी values बटा यहां पर डाल दो, आपका answer आजाएगा, 10 into 220, 2 into 3, 6, 11 into 6, minus 66, upon, नीचे कितना आजाएगा, 100 plus 4 plus 121, और यहां से क्या आजाएगा, 4 plus 9 plus 36, ठीक, तो बस इसको calculate कर ले न, जो भी आपके पास आएगा, वही क्या आजाएगा, बच्चों, आपका angle between the plane and the line, बात समझा रहा है, जो भी आपके पास आएगा, वही क्या आजाएगा, आपका angle between the plane and the line, ठीक है, तो बच्चों, यहां आज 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 जो भी 3-dimensional geometry के overall concept थे, वो सारे के सारे खतम हो चुके हैं, इसके बाद हम लोग करने वाले हैं, जो भी आपकी NCRT के exercise हैं, हम उनके बारे में discussion करेंगे, तो बच्चों आप बने रहे हैं, अट्ड़ा 24-7 स्कूल के साथ, thank you so much for watching this lecture, God bless you all.